एक अंधेरी रात थी, शहर के बाहर एक पुराने हवेली में, जिसे लोगों ने भूत बांगला के नाम से जाना, कुछ दरावाने चहरे मौजूद दी, ये हवेली सुनसान और पुराने समय की याद दिलाती थी, कोई भी शक्स उस हवेली के पास से गुजरता तो दिल में ड पैदा हो जाता था, जुबैर, एक दारा होया लरका था, उसने सुना था के भूत बांगला में कुछ अजीब होता है, लोगों के कहने पर उसने फैसला किया कि वो एक रात भूत बांगला में जाकर खुद देखेगा कि सच में वहां कुछ हसल भूत होते हैं या सिर्फ धेरे में, जुबै ने अपने दोस्तों को अपनी हिम्मत दिखाई और उनके साथ भूत बांगला की तरफ चल पदा। रास्ते में उन्हें डर और बेचैनी महसूस होन लगी। हर कदम पर उनकी दिल की धरकन तेज हो रही थी। वो लोग हवेली के करीब पॉंच गए और दर्वाजे पर दस्तक दी। दर्वाजा खुल गया। वो लोग अंदर दा खड़ हूँ। अंदर का माहौल बिलकुल बैंड था, जैसे कोई किसी हाथसे के बाद सीने में दम कर रहा हो। जुबैर के दोस्तों की आवाजे अंदर की दीवार से टकरा रही थी। वो लोग आगे बढ़ गए। हर कदम पर उन्हें अजीब सी थंड़क महसूस होन लगी। आँखों के सामने भयानक चहरे घूम रहे दी। जुबैर के सास तेज हो गई। वो आगे बढ़ते गए लेकिन एक पल के लिए उसकी आँखों में अंधेरा चा गया। जब वो नींद से जग उठे तो देखा के वो अकेला है। जुबैर का दिल धढ़कने लगा। वो गूमती हुई रोशनी के साथ आगे बढ़ने लगा। परदे के पीछे आतिश बाजी की आवाजे सुनाई दे रही थी। जुबैर के जिस्म पर थंड़क सीचा गई। वो आगे बढ़ गया और एक खौफनाक मनजर देखा। भूत बांगला के कोने में एक डरावनी मूर्ती खा दी थी। उसकी आखों में खून की लड़िया थी और चहरे पर शैतानी मुस्कुराहट थी। जुबैर की सांसें तेज हो गई। वो अपने आपको संभलने की कोशिश की, लेकिन उसके हाथ काप गए। भूत ने जुबैर को पकड़ लिया, उसका चहरा अंधेरे में गम हो गया। उसकी चीखे कमरे में गूंज रही थी। फिर एक खामोशी ने कमरे को अपने अंदर शमा लिया। कमरा खुद बाख खुद बैन हो गया, सिर्फ अंधेरा रह गया। कुछ देर बाद कमरे का दर्वाजा खुद बाख खुद खुला। जुबैर बेहुश था, जैसे उसकी रूह उसके जिस्म से नीक, एल गई हो। कमराय का माहौल भयानक था, अंधेरे में आखों के सामने दरावाने चहरे मुस्कुरा रहे दी। भूत बांगला हमेशा से ऐसा ही था, और अब भी वो अंदर रहते हैं। जुबैर की आत्मा अब वहां कैद है, और लोगों की रूहों पर भूतों का साया चा गया है। भूतों की हरकते और दरावाने चहरे अब हमेशा वहां रहेगी। लोगों की जिन्दगियों पर डर और भयानकता का इहसास बरसेगा।